कॉंग्रेस दफ्तर पहुंचे हैं राहूल गांधी स्वक्की बड़ी खबर दिल्ली से जहां राहूल के साथ प्रयांका गांधी भी मौदूद हैं कॉंग्रेस मुख्याले से एडी दफ्तर जाएंगे राहूल गांधी कॉंग्रेस के पूर वध्यक्ष राहूल गांधी आज फिर प्रवर्टा निदिशाले याने कीईजी के सवालों का सामना करते नज़राएंगे नैशनल हेरोल से जोड़े मामले में राहूल गांधी से कल सोमवार को करीब 10 घंटे पूछता चुई थी आज फिर उनको एडी दफतर जाना है और इस पीच दिल्ली में कई चके है पुलिस की तैनाती बढ़ा दी गई है अकबर रोड पर धारा 144 लागू कर दी गई है कॉंग्रिस नेता प्रियंका गांधी वोड्रा अपने भाई राहूल गांधी से मिलने उनके आवास पर भी पहुँची है आज नैशनल हेरोल मामले में कॉंग्रिस नेता राहूल एडी के सामने पेश होंगे वहीं चत्रजगर के मुक्यमंत्री भूपेश पगेल भी दिल्ली कॉंग्रिस दफ्तर पहुचे हुआ है तो घर से कॉंग्रिस दफ्तर के लिए निकले है राहूल गांधी कल 10 घंटे तक पूचता चुई थी किस तरह से विरोध प्रदर्शन हुआ था हमने आपको बताया था कि लगतार प्रदर्शन करती रही है कॉंग्रिस कारे करता है यहां बैरिगेटिंग थोड़ते नजर आए उसके उपर चड़ते नजर आए और यह चाहते थे कि वो एडी के ऑफिस राहूल गांधी के साथ पहुचे लेकिन हला कि उन्हें वहां बीच में ही रोका गया था तो नैशनल हेराल का पूरा मामला है तीन घंटे जब पूचताज हुई थी कल उसके बाद लंच ब्रेक भी दिया गया था इसके बाद वो कोविट से पिड़ित अपनी मा सुनिया गांधी से मिलने भी अस्पताल पहुचे हुए थे इस पर शर्मा जादा चानकारी के लिए मैंसा दिल्ली से चुड़ गया है इस पर जिस तरह से बात करें तो अगर हम बाद से तो आप कही ना कही immens आप इंतजार कर रहे हैं कि किस तरीके से राएम गन्दी आगे बढ़ते वे नजर आएंगे और उसके बाद तमाम नेता उनके पीछे पीछे जो है चलते वे जो है नजर आएंगे ऐसे में एक बार फिर से आज राहूल गांदी को एडी दफ्तर गुलाया गया है तो फिलाल कॉंग्रेस की अगर बात करते हैं तो कॉंग्रेस अपने नेता क जा रहे हैं और जो कारेकरता अंदर जाने की कोशिश कर रहा है कॉंग्रेस मुक्याली की तरफ उनको जो है सीज़े तोरपा डिटेन करने का काम भी किया जा रहा है तो कॉंग्रेस दफ्तर पहुंचे राहूल गांदी के बाद पैदल मार्च करेंगे और वहां पर कितने जाधा संख्या में अपर पुलिस करमियों को तैनात किया गया आएसपर्श यृज पर्श आप तक वास पहुंच रही जी सिपर यह आप औरना घ़ए ःनको नजर आए और पुलिस पॉर्च के ताथ साथ अलगला touched जोआन यहां पर चैनात ने कई लेवल की बैरिकेटिंग कल जिस तरीके से की गई थी, उसी तरीके से कई लेवल की बैरिकेटिंग यहाँ पर जो है की गई है ताकि सिर्फ राहूल गांदी जो है इधी दफ्तर पहुंचते वे नजरा है, इसके लावा कॉंग्रेस मुख्याले के आज-पास के जो तमाम राहूल गांदी के अलवा जो अन्य कारे करता है, बड़ा नेता है, सांसद है, मुख्यमंसी है, वो एडी दफ्तर ना पोचे लेकिन कांग्रेस की तरह से पूरी तयारी है कि राहूल गांदी के साथ वो खड़े दिखना चाती है और तमाम नेता आज भी एक साथ राहूल नजर आएंगे तो कॉंग्रेस दफ्तर पहुँच हैं राहूल गांधी, राहूल के साथ प्र्यंका गांधी भी मौद्ध हैं, सपर्ष जिस तरह से हम बात करें, कल भी जो है वो ब्रेक दिया गया था स्पर्श कल जिस तरह से लंच फिर से संपर करने की कोशिश करेंगे हम बता दे जिस तरह से कॉंग्रिस मुख्याले से इरी दफ्तर राहूल गांधी पहुच रहे है